सो गाईज यहाँ पर देख सकते हैं कि ड्रीम 11 की तरफ से हमने एक मेल आया और इस मेल में लिखा है कॉंगरास सिलेशन यो ड्रीम 11 अकाउंट हैज विन विरिफाइड और आप विड्रोग के लिए एलिजवेल हो चुके हैं आप अपने ड्रीम 11 से अपने बैक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर सकते हो तो दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं ड्रीम 11 को ओपिन करता हूं और दोस्तों उपर में यहाँ पर फाइल के अपने अप्सन पे क्लिक करता हूं और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा विड्रोग का अप्सन आ चुका है और दोस् चलिए हम आपको दो मिनिट में बताता हूं और सब कुछ लाइब बताता हूं दोस्तों आप दो से तीन मिनिट में अपना अकाउंट सब कुछ वेरिफाइड कर लोगे और आप विड्रॉल भी कर सकते हो अपने पैसे को तो चलिए हम अश्टार्ट करता हूं यहाँ पर देख सकते हैं हमने एक न्यू आइड को ओपिन किया है और पूरफाइल पर क्लिक करता हूं आपके सामने और दोस्तों यहाँ पर माई बैलेंस पर क्लिक करता हूं और दोस्तों जैसे हम यहाँ पर क्लिक करूंगा तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि इस आड पर किलिक करोगे तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं नहीं मुबाइल नबर वेरिफाइड है और दोस्तों उसके बाद नीचे में आपको अपना एक जीमेल पर affirm करता हूँ तो दोस्तों ऊसके बाद आपको सबसे पहले जीमेल को यहां पर देख सकते हैं मेरे जीमेल आ चुका है और मैं यहां पर देख सकते हैं कि आपके सामने मैं verify करूंगा इसको दोस्तों यहां से देख सकते हैं click here to verify now कर अपसन आ रहा है इस पर जब मैं जैसे click करता हूं तो दोस्तों हमारा तुरंट के तुरंट यहां पर देख सकत सबसे पहले तो आपको पेन कार्ड का फ्रोंट फोटो होता है उसको यहां से अप्लोड कर लेना है उसके बाद जो पेन कार्ड में आपका नाम होगा उसको नाम डालेना और पेन आइडी नंबर यहां पर डालेना उसके बाद डेट वर्ट सलेट कर लेना और दोस्तों आप ज तो आपको दोस्तो जैसे वेरिफाइड हो जाएगा PengCart तो आपको यहाँ पर bank option आ जाएगा दोस्तो अभी देख सकते हैं यहाँ पर किरोर नat जारा लाहे जब तक आपका पैन counterpart वेरिफाइड नहीं हो तब तक यहाँ पर bank option नहीं आएगा यहाँ पर जैसे bank आएगा, bank option आजाता है, तो दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपना passbook, bank का जो passbook होता है, चाहे checkbook होता है, चाहे bank statement, सबसे पहले आपको उसका photo upload करना है, और सबसे पहले आपका account number डालना है, फिर से account number डालना है, उसके बाद आपके bank IFC code डाल के submit कर देना है, जैसे submit कर देता हो, तो दोस्तों आपको एक से दो गंटे में आपका account verified हो जाएगा,